तो क्या कहना चाहेगी आप भी काफी आज बेबी तर इसका पहती है? हाँ क्योंकि बेबी ने परिला खंदान की इजद को चालने के कोशिश की जो दादी कभी नहीं चाहती ठीक है दादी ने कभी सोहानी को पसंद नहीं किया, इसका मतलब यह नहीं है कि वो पिरला खांदा इनकी सब को मिट्टी में मिला है, इसलिए दादी ने गुस्सा किया. इसलिए देभी बता रही थी कि कुछ-कुछ जगे आप भी हमकी मदद करने हैं सुहानी को टॉचर करने के लिए, आपके उसे एक परमिशन मिल गए कि हां तुम कर सकती हो, तिर आज क्यो दादी इतना आए लाएक है? नहीं लाएक ऐसा नहीं था कि परमिशन मिल गए, दादी का शुरू से ऐसा ही था कि दादी ने कभी सुहानी को पसंद किया ही नहीं है शुरू से अभी तक, तो वो यह कहते थी है ठीक है अभी तुम अगर उनकी बीबी बन गई हो और अगर तुमको लगता है कि उसने सजा दे सकती है तो कहीं बेबी सुहानी को इस सब में टॉचर करी थी बट कहीं नहीं हो पैसे के बामले में खुद लीचे हो गई है उन्होंने बोला कि मैं खुद नाच लूँगी तो उस पर क्या कहना चाहें गया इसलिए दादी ने उसे कहा कि तुम ऐसा सोच भी कैसे सक कुछ नाजाय संबंद बना रही थी तो इसलिए दादी ने उससे कहा कि आप प्रुको एक शब्द और नहीं सुनना मचे तो यूबराज को पता चेल गया है वो भी सुहानी की है करने के लिए बीबी के पार चलेगा तो आपको पता है कि वो यूबराज थे नहीं वो दाद सरे लोगों से हमें ये जानने को मिला कि पांच बजे का टाइम स्लोट उननों को पता नहीं है तो मैं आप सभी लोगों